हमाई स्कूल के स्टाफ में है चालिस टीचर, हमने यहाँ बुलाया केवल चार लोगओ को, का है? बता सकता कोई अब आपई बुलाए हो तो आपई जानो हम लोग का का पता नहीं पता तो चुप़े बैठो अरे पगले होगा बिल्गुल सामने प्रिंस्पल बैठा है चिला रहा है कोई फरके नहीं है हस रहे और तुम हमाई सामने यार बोला ही ना करो तुम्हें मुझसे आती बदवू हाँ बड़ी तेज रुमान लगा के बैठा करो बता दिया हाँ तो हम कही रहे थे हमने यहां तुम लोगों को क्यो बुलाया है तो सुनो हमने यहां इसलिए बुलाया है सर जी हाँ एक बात पूँचनी है बोलो आपने हम लोग को यहां बुलाया कहे के लिए बता रहा है बता रहा है का है मारे जारो बैठो बच्चों की लगातार सिकायते आ रहीं आप लोग के खिलाब इसलिए बुलाया है अच्छा अच्छा नहीं एक सिकायत यह है कि टीचर क्लास में आते हैं सोते हैं अरे राम राम यहां आपकी बात की जा रही मिसरा जी क्या बक रहे हैं सर बक नहीं मेरा मतलब क्या कही रहे हैं सर नहीं नहीं बक हैं बक और नहीं सर हम जगते तो हैं क्लास में नहीं बिल्कुल जगते हैं जगते तो हैं यह हैं लेकिन जब घंटी बजती तब जगत कि बजेगी तो दूसरी क्लास में जाएंगे वहां फिर सोएंगे और नहीं सर क्या नहीं यहीं सच है सही कही है हमारा पीरियड जो है इनके पीरियड के बाद आता है तो कभी गभी हमको भी जगाना पाथा यह सोए रही ते कहिते चलो बया जाओ घंकी बज गई जाओ अब दूसरी क्लास में जाओ जाके यहां सहतो तो बिरांगा आते आंगाते उठते तो फिर जो जो कभी गई एक बार तो या तो तुम हस ले या तो बोल ले नहीं नहीं एक बार तो यह जो है अंगाते अंगाते उठे और जीने असे चड़ना लगते हैं जीना भगी रगा था हमसे सारी नींद निकल गई होगी फिर तो करहों स्देटर करा हैו करैब आज है इस्ट श्राट करेअ श्रेट यैट आप इंगलिस के टीचर आपको इंगलिस नहीं आती बोडी पार्ट तक नहीं आते आपको आता क्या है आपको हसना और तुम पता चला है तुम केवल आगे वाली सीट के बच्चों को पढ़ाते हो नहीं तो सर अच्छा तो हम जूर बोल ला है मतलब यार हमको ये नहीं समझ में आता है कि सिर्फ आगे वाले बच्चों को पढ़ाने क्या मतलब मतलब बच्चे सिकायत कर रहा है पीछे वाले बच्चों से कोई मतलब नहीं सिर्फ आगे वाले बच्चों को पढ़ाते हैं और चले जाते हैं अरे इनकी हाइट कम है ना तो तो यह पीछे वाले बच्चों को दिखाई नहीं पड़ते हैं आगे ही आगे पढ़ाते हो चले जाते हैं अरे यार कितनी हाइट छोटी खड़े हो जाद देखें कितनी हाइट छोटी खड़े हैं तो है तुम खड़े हो मतलब तुम तब से खड़े हो हां वो जब बैचते हैं तो खोपड़ी मेज में लड़ती है देखो ऐसा है तुम सीट पे खड़े होके कुरसी पे खड़े होके टेबल पे खड़े होके पढ़ाओ लेकिन सबको पढ़ाओ सर कर चुके हैं ये काम लेकिन सर बच्चे हसने लगते हैं फिर तो आप एक काम कीजिए, अपने पेरों के नीचे दुझ बास बंधवा लीजिए, तो इससे क्या होगा आपकी हाइट फड़ी बढ़ देए, क्या बेवकूपियत है, क्या बेवकूपियत बता रहें, नहीं ये क्या बेवकूपियत बता रहें, मतलब कोई आदमी अगर बास बांधेगा तो खड़ा हो पाएगा, डिसबैलेंस होके खुपड़िया नहीं फड़वा लेगा, अजीब बेवकूपिय वाली बाते कर रहें, बेवकूप हैं क्या, कुछ जादा ही बोल रहें आप, नहीं तो बेवकूप को बेवकूप नहीं ब नहीं क्या कर लेंगे, बहुत कुछ कर लेंगे, करके दिखाएए, मैदान में आईए, यहीं बताएए, बही जाएए, बही जाएए, नहीं तो मैदान में दोनों को भेद देंगे, कुष्टी लड लेना वहाँ पे जाके, तिरे एक दूसरे खोपड़ी फोर के आना हमाए पास, नहीं तो आप इनको समझाईए ना, इनको क्या समझादे हम, में लडाका तो तुम हो, आपको इसलिए पुलाया गया था, कल किसी के गार्जियन आये थे, सही सलामात आये थे, लंगडाते हुए गए हैं, हमें पता चला मार पीठी आप दोनों में, मतलब हद हो गई, यह आलग चल लए हमारे स्कूल की, तुम चारों मक्कारों को नौकरी से निकाला जाएगा बताय दे रहें, हर कोतों में अगर सुधार नहीं हुआ, तो नौकरी से निकाले जाओगे भीक मागना सड़क पे, ए रबड है, रबड है, यहां किसी के पास रबड है, रबड का क्या करना है तुमको, बिगाडना है, क्या बिगाडना है, हमें जिन्दकीत पहले बिगाड चुके हो तुम, अब क्या बिगाडना है, अरे गल्ती दिख रहा है, वही सोच रहा है, बिगाड ले, चलो कोई ब हाँ थूंक से बागल हो क्या बिल्कुल थूंक से बिगारा दाता है ची तो उसमें दिक्कत क्या है कोई दिक्कत नहीं बागल हो बिल्कुल तो हमने तो आपके रजिस्टर में भी थूंक से बिगारा है कहा तब आपके रजिस्टर में लिखा तब प्रिंसिपल का नाम लिखो हमने धोके में अपना नाम लिख दिया फिर थूख से मिटा रहा फिर आपका लिखा थूख से बिगारने में दिक्कत क्या है इतना गिनपण मेरे नाब के दीचे मेरे रजिस्टर में हमेशा दे बिगारते है रहो तुम इतनी दिक्कत क्या बाद चुम रहो तुम आप इतना प्रेसान काय हो रहा हैं पूरी दुनिया बिगारती थूख से पूरी दुनिया थूख से पिगारती है और जा लगता है सर्जी वो थोख से लड़ी है चलो अगली बार नहीं पिगाडेंगे सर्जी अगली बार नहीं पिगाडेंगे सर्जी सर्जी आख्या तो खुली है सर्जी